Welcome to Edunachal daily current affair series and today is seventh of July. Video को आखिरी तक जरूर देखें क्योंकि आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज डिस्कस करने वाले हैं। The question number one is which is the top state of India in the production of coal? तो कोल के प्रोडक्शन में अभी तक हम टॉप स्टेट पढ़ते आ रहे थे झारखंड को, लेकिन अभी अभी छत्तीसगढ़ ने कोल के प्रोडक्शन में टॉप किया है। यानी ओवरऑल जो कोल का प्रोडक्शन होता है उसमें छत्तीसगढ़ आगे है। लगभग अगर हम देखें पिछले साल से इस साल तक तो 2.02% की गिरावट आई है कोल के प्रोडक्शन में, लेकिन फिर भी छत्तीसगढ़ यहाँ पर आगे है। इसमें से जो टोटल कोल का प्रोडक्शन हुआ है 671 मिलियन टन के आसपास नॉन कोकिंग कोल है और 44 मिलियन टन के आसपास कोकिंग कोल है। अगर हम बात करते हैं कि छत्तीसगढ़ फर्स्ट है तो सेकंड और थर्ड नंबर पे है उड़ीसा और मध्य प्रदेश। आपको याद होगा कि झारखंड कोकिंग कोल के प्रोडक्शन में टॉप पर है, कोकिंग कोल के प्रोडक्शन में, रिमेंबर। लेकिन ओवरऑल कोल का प्रोडक्शन हम देखें तो छत्तीसगढ़ आगे होगा। Question number two, Tiangong is the flagship space station of which country? UAE, China, Japan और South Korea? And the correct answer is option B, China. नाम से ही आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा टियांगोंग, ये चाइनीज वर्ड है लगभग। तो इसमें फ्लैगशिप स्टेशन जो है ये चाइना का है। ये एक ऐसा फ्लैगशिप कंस्ट्रक्शन है चाइना की स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, जहां पर इन्होंने एस्ट्रोनॉट्स को भेजा था फर्स्ट स्पेस वॉक के लिए इस स्टेशन में, राइट। तो इनमें से तीन एस्ट्रोनॉट जो यहाँ पर गए थे उसमें दो लोग ब्लास्ट हो गए थे, लाइक इनका नाम है लियू बोमिंग और टैंग होंगबो, जिन्होंने सात घंटे तक टियांगोंग स्टेशन के बाहर काम किया और अर्थ के आसपास जो ऑर्बिट होती है, अर्थ की ऑर्बिट, उस स्टेशन में ये रहे। इससे पहले यूएसए ने चाइनीज एस्ट्रोनॉट्स को बैन कर दिया था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यूज करने से। सो रिमेंबर दिस थिंग। ये आप देख सकते हैं टियांगोंग स्पेस स्टेशन और तीन एस्ट्रोनॉट्स जो कि इसमें बैठकर गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India joined OECD G20 inclusive framework on BEPS. What is the expansion of BEPS? आपको यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है BEPS का। तो ये है base erosion and profit shifting, full form है BEPS का। अब क्यों ये चर्चा में है? इंडिया ने अभी अभी ग्लोबल टैक्स डील को ज्वाइन किया है जो कि G20 OECD के inclusive framework on base erosion and profit shifting के अंतर्गत आता है। इसमें क्या होगा, टैक्स रिफॉर्म में नए इनोवेशंस आएंगे, जो भी इंटरनेशनल टैक्स के रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनको शिफ्ट किया जाएगा ताकि मल्टीनेशनल कंपनीज जो हैं उन्हें अपनी शेयर प्राइस में भी फेयरनेस मिले और साथ ही साथ टैक्स के पे में भी वो फेयरनेस रख पाए।
यहाँ पर आप देखेंगे India will have to roll back the equalisation levy that it imposes on MNC such as Google, Amazon and Facebook. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ग्लोबल टैक्स डील है जिसमें कि 130 कंट्रीज शामिल हैं OECD G20 के एग्रीमेंट के तहत। ये टू पिलर डील है because यहाँ पे fair distribution of MNC profit और लोकल टैक्सिंग राइट दोनों की ही बात की जा रही है। जो कॉर्पोरेट टैक्स फ्लो रेट होगी वो 15% प्रपोज की गई है। इसका इक्वलाइजेशन लेवी पर भी काफी अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा ताकि लोगों का प्रॉफिट शेयरिंग और टैक्स कलेक्शन दोनों में ही इक्वलिटी बनी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What is the priority sector lending target for micro enterprises as mandated by RBI? So this is 7.5% priority sector lending है माइक्रो एंटरप्राइजेस के लिए। रिमेंबर रिजर्व बैंक ने इसे फिक्स किया है 7.5% of the bank's total credit, right. तो जो भी बैंक की क्रेडिट होती है, लाइक बैंक के पास अगर 100 रुपए की क्रेडिट अवेलेबल है तो उस 100 रुपए में से बैंक क्या करेगा, 7.5 रुपीस किसको देगा, माइक्रो एंटरप्राइजेस के लिए रिजर्व रखेगा। यानी कि प्रायोरिटी किसको दी जाएगी, माइक्रो एंटरप्राइजेस को, ताकि उनकी ग्रोथ में कुछ योगदान गवर्नमेंट भी कर सके, हम उन्हें ऊपर ला सके। ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली ये है कि बैंक की जितनी भी क्रेडिट होती है, जितना पैसा बैंक के हाथ में होता है उसमें से 7.5% हर बैंक को रिजर्व रखना होगा एमएसएमईज के लिए। ये किया गया आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत, because आत्मनिर्भर भारत में गवर्नमेंट चाहती है कि हर कोई आत्मनिर्भर हो, सेल्फ डिपेंडेंट हो। अगर हम उन्हें लोन प्रोवाइड करते हैं किसी भी तरह का तो वो अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं और कंपटीशन में खरे उतर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नियोवाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं NEOWISE, which got for 2 year mission extension, is the telescope of which space agency? तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि नियोवाइस क्या है। तो नियोवाइस एक टेलीस्कोप है, राइट? और ये 2 ईयर का मिशन एक्सटेंशन मिला है इसको, किस स्पेस एजेंसी का है? तो नासा का है। नासा एक अमेरिकन स्पेस एजेंसी है, आपको याद होगा। यहाँ पर नियोवाइस का मतलब है near earth object wide field infrared survey explorer, यानी ये अगर हमारी अर्थ है तो हम देखते हैं कि अर्थ के आसपास काफी सारे छोटे-छोटे एस्टेरॉइड्स वगैरह, कॉमेट्स वगैरह होते हैं। तो इन एस्टेरॉइड्स जो भी होते हैं अर्थ के आसपास जो ऑब्जेक्ट्स हैं, नियरर ऑब्जेक्ट्स हैं, उनका अर्थ से टकराने पर बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। तो नियोवाइस टेलीस्कोप क्या करेगा, इन्हें देखेगा, इनको विजुअलाइज करेगा और आने वाले खतरे से पहले ही हमें आगाह कर सकता है। तो बेसिकली नियर अर्थ ऑब्जेक्ट में आपके एस्टेरॉइड, कॉमेट्स वगैरह आ जाते हैं। और ये क्या है, नियोवाइज एक टेलीस्कोप है। ये इस तरह से आप देख सकते हैं, ये हमारी अर्थ है और यहाँ पर आप देखें कितने सारे एस्टेरॉइड्स नजर आ रहे हैं, छोटे-छोटे उल्का पिंड होते हैं, ये रॉकी सब्सटेंसेस होते हैं जिनके अर्थ से टकराने से बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। तो इनके नेचर, इनका वे, इनका पाथ, ये सब कुछ ऑब्जर्व करेगा कौन, नियोवाइस टेलीस्कोप, जो कि ये रहा।
Next question, what is the full form of Nipun in Nipun Bharat programme? तो निपुण भारत प्रोग्राम भारत सरकार ने अभी अभी शुरू किया है। हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है पोखरियाल निशंक, रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने ये प्रोग्राम बेसिकली स्टार्ट किया है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निपुण का फुल फॉर्म क्या है, तो फुल फॉर्म है ऑप्शन सी यहाँ पे correct answer, national initiative for proficiency in reading and understanding and numeracy. Basically ये किसके लिए लॉन्च किया गया है? तीन से नौ साल तक के बच्चे जो कि बेसिकली थर्ड से फिफ्थ स्टैंडर्ड तक के रहते हैं, तो तीन से नौ साल तक के बच्चों के लिए अच्छी तरीके से लर्निंग उनकी सुधारी जा सके, बेटर लेवल की एजुकेशन उनको प्रोवाइड की जा सके, ताकि उनकी जो प्रोफिशिएंसी है रीडिंग में, अंडरस्टैंडिंग में, न्यूमेरेसी में, वो सारी बढ़ाई जा सके। और ये प्रोग्राम किसका पार्ट है? ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो अभी आई है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, उसका ही पार्ट है। Department of school education and literacy के द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ये इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी होगी, किसकी? निपुण भारत प्रोग्राम की, और नेशनल लेवल पे ये प्रोग्राम काम करेगा। ये देख सकते हैं आप, ये है श्री रमेश पोखरियाल निशंक, जिन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत निपुण प्रोग्राम को लॉन्च किया है। फुल फॉर्म आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. Question number seven, the CoWIN global conclave was recently organised by the government of which country? तो यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव को अभी-अभी ऑर्गेनाइज किया है और ये वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कोविड का समय चल रहा है, ज्यादातर जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हो रहे हैं, कॉन्क्लेव्स हो रहे हैं, वो वर्चुअली ही किए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, which among the following projects has bagged the world's most innovative investment promotion agency 2021 award by OCO Global? तो हमारे इंडिया की एक स्कीम है इन्वेस्ट इंडिया, इसे अभी-अभी वर्ल्ड का most innovative investment promotion agency यानी आईपीए 2021 अवार्ड मिला है। और किसने इसे दिया है? ओसीओ ग्लोबल ने इसे दिया है, क्योंकि जो हमारे आईपीएस हैं यानी कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी है, ये उन चैलेंजेस को अडेप्ट करके और कोविड रिकवरी में किस तरह का काम कर रही है जो कि सस्टेनेबल भी हो, डिजिटाइजेशन प्रोजेक्ट्स को लेकर आ रही है कि किसी ना किसी तरह से इकोनॉमी को रिकवर किया जा सके, पूरी दुनिया में जो लॉस हो रहा है उसे रिकवर किया जा सके और वापस से इन्वेस्टमेंट कैसे लाया जाए, इसके लिए इन्वेस्ट इंडिया को यह अवार्ड दिया गया है। Next question, the Parliamentary Standing Committee on Education has sought help from which organization for technical assistance to start TV classrooms in India? तो इंडिया में टीवी क्लासरूम को स्टार्ट करने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन की सहायता ली जा रही है? तो इसरो की सहायता ली जा रही है। इसरो इंडिया की स्पेस एजेंसी है, Indian space research organisation.
ये क्या करेगी? नोडल एजेंसी की तरह काम करेगी, जो कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का साथ देने वाली एजुकेशन पे, जिसके हेड होंगे विनय सहस्त्रबुद्धे। रिमेंबर, जिसके हेड होंगे विनय सहस्त्रबुद्धे और ये टेक्निकल असिस्टेंट प्रोवाइड करेगा इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the book Lady Doctors, the Untold Stories of India's First Women in Medicine? ये किताब लिखी गई है कविता राव जी के द्वारा। ये देख सकते हैं आप, कविता राव हैं और ये है इंडिया की पहली महिला doctor alongside Kadambini Kadambini Ganguly. Remember Anandibai Gopal Rao Joshi, इनका नाम आपको याद रखना है, भारत की पहली वेस्टर्न मेडिसिन की डॉक्टर रही है ये, और इन्हीं के ऊपर ये किताब लिखी गई है Lady Doctors the Untold Stories of India's First Women in Medicine. किसके द्वारा? कविता राव जी के द्वारा। और ये पब्लिश की जाएगी अमेजॉन बैक वेस्टलैंड बुक्स के द्वारा। Question number 11, name the winner of 2021 Australian Grand Prix. तो ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स के विनर है मैक्स वर्स्टैपन। पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आपको याद रखना है क्योंकि स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज्यादा होती है, राइट। तो ये कौन है मैक्स वर्स्टैपन? ये फॉर्मूला वन रेसर है। Next question, Karsten Warholm has recently broke the world record in 400 meter hurdles by clocking 46.7 second as against the previous record of 46.78 second 29 years back. The athlete Warholm is from which country? तो यहाँ पर बेसिकली क्वेश्चन पूछा गया है कि कार्स्टन वारहोम ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो ये नॉर्वे से बिलोंग करते हैं, नॉर्वे के रहने वाले हैं और ये कौन है? स्प्रिंटर है। ठीक है, तो इन्होंने अपनी जो रेस है उसे महज 46.7 सेकंड में कंप्लीट करके 29 साल पुराना रिकॉर्ड ब्रेक किया है। इमेज में आप देख सकते हैं। Next question, which day of the year is observed as World Zoonosis Day? तो यहाँ पर जुलाई 6 को हर साल वर्ल्ड जूनोसिस डे सेलिब्रेट किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि जूनोसिस डे क्या होता है, तो जूनोसिस यानी जूनोटिक डिसीज को लेकर जो अवेयरनेस के लिए दिन सेलिब्रेट किया गया उसे हमने वर्ल्ड जूनोसिस डे कहा। और जूनोटिक डिसीज क्या होती है? जो कि एनिमल से ट्रांसमिट होती है, किसी भी पक्षी या जानवर से ट्रांसमिट होकर ह्यूमन बींग्स में जो डिसीज आती है या उन्हीं पक्षियों में आपस में ट्रांसमिट होती है, जैसे बर्ड फ्लू है, ये सारी डिसीजेस जूनोटिक डिसीज में आ जाती हैं। तो इस साल जो थीम है वर्ल्ड जूनोसिस डे की वो है let's break the chain of zoonotic transmission, right. तो वर्ल्ड जूनोसिस डे 6 जुलाई को हर साल मनाया जाता है।
आगे बढ़ेंगे। The administrative government of which state has recently ended the 149 year old practice called Darbar move. मैंने कहा था वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है समर कैपिटल श्रीनगर होती है और विंटर कैपिटल जम्मू होती है, क्योंकि विंटर में श्रीनगर में बहुत ज्यादा बर्फ जम जाती है और यहाँ से कम्युनिकेशन करना बहुत मुश्किल होता है। तो अब ये 149 ईयर ओल्ड का जो कंटिन्यूअसली रूल चला आ रहा था कैपिटल शिफ्टिंग का, ये खत्म कर दिया गया है और अब कोई भी शिफ्टिंग नहीं होगी कैपिटल्स की श्रीनगर से जम्मू में, और इसे कहा जाता है दरबार मूव, जो कि यहाँ पे शिफ्टिंग होती थी। Next question, Flipkart has partnered with which payment provider to launch contactless scan and pay feature for pay on delivery orders? तो फ्लिपकार्ट ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? फोन पे के साथ पार्टनरशिप की है ताकि स्कैन एंड पे फीचर दिया जा सके पे ऑन डिलीवरी पे। यानी अगर आपने फ्लिपकार्ट से कोई ऑर्डर मंगाया है, अब आपको पे ऑन डिलीवरी करना है तो आपको कैश देने की जरूरत नहीं है। जो भी डिलीवरी बॉय आएगा वो आपको एक क्यूआर स्कैन दिखाएगा और आप उसको स्कैन करेंगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा, यानी कॉन्टैक्टलेस डिलीवरी यहाँ पर पॉसिबल हो पाएगी। तो फ्लिपकार्ट ने इसके लिए कॉन्टैक्ट किया है, पार्टनरशिप की है फोन पे से। So this is all for today. Thank you so much. बने रहिए हमारे साथ Edunachal पे।